जय हिंद, welcome to StudyGlows. मेरा नाम है दीपक यादव। नाउ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल को, जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट होने वाला है। पिछले एक दो दिनों में आप लोगों ने देखा होगा एक आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, वो है right to repair movement. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ये right to repair movement exactly क्या है और किस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपने एग्जाम से इसको रिलेट कर सकते हो। इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा। आपका ये आर्टिकल UPSC GS paper 2, GS paper 3 से रिलेट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ टॉपिक्स दे रखे हैं, जैसे कि environmental pollution and degradation, then उसके बाद issues arising out of design, implementation of policies, government policies and interventions. यहाँ सभी जगह से इसको रिलेट कर सकते हो। बिल्कुल ये एनवायरमेंट से भी रिलेट करेगा, कैसे करेगा वो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन फर्दर डिस्कशन से पहले go to Google Play Store, download our StudyGlows learning app और वहां पर जाकर आप लोग UPSC के कोर्सेज को अवेल कर सकते हो बहुत ही ज्यादा मिनिमम प्राइसेस में। और इस ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो जाकर फटाफट इसको डाउनलोड कर लेना। साथ ही साथ StudyGlows का एक और YouTube चैनल है वनडे एग्जाम्स के लिए, अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दिया हुआ है, उसको जाकर सब्सक्राइब भी कर लेना। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है दीपक यादव एजुकेशन, चाहो तो आप लोग फॉलो कर सकते हो। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग वहां पर पूछ सकते हो। तो खबर क्या है, खबर आप लोगों को मालूम चली गई है। अभी यहाँ पर पिछले कुछ सालों में बहुत सारी कंट्रीज ने यहाँ पर right to repair लॉ को लाने की कोशिश करी है। इस वीडियो में जानोगे ये right to repair लॉ क्या होता है। देखो, जो right to repair movement एक तरीके से इसका जो आप कह सकते हो जड़ है वो बहुत पहले से ही शुरू हो चुकी है। कंप्यूटर एरा से ही यहाँ पर आप कह सकते हो इसको लेकर चर्चा हो रही है। अभी यहाँ पर ये जो मूवमेंट है इसका जो मेन गोल है वो क्या है कि जो कंपनीज हैं, कंपनीज क्या करेंगी, स्पेयर पार्ट्स बनाएंगी, टूल्स बनाएंगी। आप कोई भी कंपनी का प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हो, मान लो एप्पल का फ़ोन है, एप्पल का फ़ोन आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो, कोई से भी कंपनी का फ़ोन है आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। अब वो जिस कंपनी ने बनाया है, क्या काम है उसका, स्पेयर पार्ट्स बनाना, टूल्स बनाना। लेकिन अब ये जो right to repair movement है इसके अंदर वो कंपनी आपको इन्फॉर्मेशन भी अवेलेबल करवाएगी ताकि आप लोग उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को या फिर जो भी डिवाइस आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो उसको आप repair कर सको। और वो जो इन्फॉर्मेशन होने वाली है उस इन्फॉर्मेशन में यही सारी चीज़ें होंगी कि किस तरीके से आप लोग अपने डिवाइस को repair कर सकते हो। क्योंकि आज के टाइम पर क्या होता है, फ़ोन खराब हुआ, सर्विस सेंटर ले गए, उस कंपनी में लेकर गए, ठीक है, उन्होंने वहाँ पर क्या करा, बहुत ज़्यादा वो लोग चार्जेस लगा लेते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैसा ले लेते हैं उसको सही करने के लिए। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ये right to repair movement चलाया गया है कि बहुत सारी कंपनीज जो है एग्जैक्टली क्या करें कि वो लोग अपनी इन्फॉर्मेशन जो है किस तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो भी डिवाइस है उसको repair किया जा सकता है, ये ये कमी आएगी तो फिर वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवानी होगी कंज्यूमर को। ये सारी चीज़ें इस right to repair movement के अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। ओके, इससे क्या होगा, कंज्यूमर को बहुत सारे फायदे भी होंगे। कंज्यूमर जो है अपने प्रोडक्ट की लाइफ को और ज़्यादा बढ़ा सकता है उसको repair करवाकर। सिंपल, आगे हम लोग और बात करेंगे। अब देखो ये जो right to repair है, बेसिकली यहाँ पर यही बोला गया क्योंकि जो कंज्यूमर है उसके अंदर क्षमता है, वो repair कर सकता है उस चीज़ को, ठीक है। तो ये इन चीज़ों को अलाउ किया जाए, वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाए कस्टमर को, ताकि जो है वो इन चीज़ों को क्या कर सके, एक तरीके से repair कर सके। वही चीज़ें बार बार यहाँ पे दोहराई गई हैं। नाउ ये जो आइडिया ये कहाँ से आया है, तो ये आइडिया ओरिजिनेट हुआ है यूएसए से। यूएसए के अंदर आपको एक और एक्ट देखने को मिलेगा जिसका नाम है motor vehicle owners right to repair act 2002।
12। अब ये जो एक्ट है ना, यहाँ पर आप कह सकते हो जो भी मैन्युफैक्चरर्स हैं वो प्रोवाइड करवाते हैं कुछ डॉक्यूमेंट्स, वो प्रोवाइड करवाते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन कि किस तरीके से उस व्हीकल को repair किया जा सकता है। तो इसी तरीके से यहाँ पे इसी एक्ट के इस्तेमाल करके, इसी एक्ट का आइडिया लेकर यहाँ पर right to repair movement को भी शुरू करने की बात हो रही है। ओके, तो बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पर इसको लेकर चर्चा कर रही हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये जो right to repair movement है इसके फायदे क्या क्या होंगे। तो फायदा पहला यही है, जो बिजनेस हैं, छोटे मोटे स्मॉल repair शॉप्स होती हैं, अब आप जाकर उसके सर्विस सेंटर में या फिर उस कंपनी में ले जाकर नहीं दोगे, आपके पास इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है कि आपको किस तरीके से repair करना है, थोड़ी बहुत जानकारी ले सकते हो। साथ ही साथ जो छोटी मोटी repair शॉप्स होती हैं वहां पर जाकर अपना यहाँ पर जो भी डिवाइस है उसको repair करवा सकते हो कम दाम में। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे जब छोटी मोटी repair शॉप्स देखने को मिलेंगी तो इनके अंदर बूस्टअप देखने को मिलेगा। ये छोटे मोटे बिजनेस हैं ये बढ़ेंगे। अब ये छोटे मोटे बिजनेस बढ़ेंगे तो इससे क्या होगी, जो हमारी लोकल इकॉनमी है वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आएगी। Then उसके बाद दूसरा बेनिफिट इस right to repair movement का क्या है, इसका दूसरा बेनिफिट है जो भी इलेक्ट्रिकल वेस्ट है, जिसको हम लोग ई वेस्ट बोलते हैं। ई वेस्ट मतलब आपका फ़ोन है खराब हो गया, आपने सोचा बहुत पैसा लग रहा है यार, इतने में एक नया फ़ोन आ जाएगा, छोड़ो उसे, फेंक दो, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारा इलेक्ट्रॉनिकल वेस्ट होता है, वो सब कलेक्ट होता रहता है और उससे एनवायरनमेंट को काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि खतरा भी होता है। तो इन चीज़ों को भी कहीं ना कहीं कम हो करेगा ये। क्या होगा, आप लोगों को repair सस्ते में हो रही है चीज़ें, आप लोगों के पास इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, अगर आप लोग पढ़कर repair कर सकते हो तो कोई बात नहीं, आराम से करो। Then उसके बाद आप लोग नहीं कर सकते तो छोटी मोटी जो repair शॉप्स हैं वहाँ पर ले जा सकते हो और, और जाके वहाँ पर उन चीज़ों को repair भी करवा सकते हो, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। ओके, फिर थर्ड बेनिफिट यहाँ पर क्या है, थर्ड बेनिफिट यह है जो कंज्यूमर मनी है इसमें काफ़ी हद तक बचेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि काफ़ी ज़्यादा पैसा लग जाता है, प्लस जो है ऐसी नौबत भी आ जाती है प्रोडक्ट को फेंकना पड़ जाता है। तो क्या होगा, यहाँ पर कंज्यूमर का जो मनी है वो कहीं ना कहीं सेव होता हुआ नजर आएगा। और दूसरा बहुत बड़ा फायदा, जैसा कि हमने देखा था इलेक्ट्रिकल वेस्ट जो है, इलेक्ट्रिकल वेस्ट यहाँ पर इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। जो भी आपके इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइसेस होते हैं इनको फेंक दिया जाता है, फिर इनसे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एनवायरमेंटल हार्मनेस देखने को मिलता है, तो वो चीज़ें भी कहीं ना कहीं कम होंगी। Then उसके बाद यहाँ पर चौथा इसका बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा, ये कंट्रीब्यूट करता है सर्कुलर इकोनॉमी के अंदर, कंट्रीब्यूट करेगा एग्जैक्टली, ठीक है। तो यहाँ पर सर्कुलर इकोनॉमी के अंदर मतलब कि जो आपका प्रोडक्ट है उसकी लाइफ स्पैन बढ़ जाएगी, आप उसकी मेंटेनेंस कर सकते हो, उसको आप लोग दोबारा इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार फ़ोन इस्तेमाल किया, खराब हुआ, फेंक दिया, ऐसी नौबत नहीं आएगी। अब वहाँ पर जब आपके पास अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होगी तो उसको आप लोग रीयूज़ कर सकते हो, ठीक है, अच्छे से चला सकते हो आगे। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ देखने को मिल सकती हैं। तो सर्कुलर इकॉनमी भी कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो, अ, बढ़ती हुई नजर आएगी। Then उसके बाद यहाँ पे ये जो मूवमेंट है इसको और बढ़ावा देने के पीछे के क्या कारण है। सबसे पहला कारण, जो भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर्स हैं ये एक चीज़ को फॉलो करते हुए चलते हैं, वो है प्लान्ड ऑब्सोलेंस। ये आपको ध्यान देना है, प्लान्ड ऑब्सोलेंस को फॉलो करते हैं। मतलब जो भी मैन्युफैक्चरर है, आपका मोबाइल है, किसी कंपनी ने बनाया होगा, अब उस कंपनी ने जो मोबाइल बनाया है उसने एक टारगेट रख रखा है, एक प्लान्ड ऑब्सोलेंस है। Now planned obsolescence का मतलब है, देखो मैं आपको पहली बार डेफिनेशन बताता हूं, फिर उसके बाद आपको समझाऊंगा जिससे कि आप लोगों को चीज़ क्रिस्टल क्लियर होगी।
Planned obsolescence का मतलब है devices are designed specially to last a limited amount of time and to be replaced. मतलब कि डिवाइस आपका चलता रहेगा लेकिन एक पर्टिकुलर टाइम पर आके वो खराब होना ही होना है, ठीक है। एक पर्टिकुलर टाइम पर आकर वो खराब होगा और आप जरूरत पड़ेगी आप लोगों को उसको रिप्लेस करने की, तो यहाँ पर उसको प्लान्ड ऑब्सोलेसेंस बोला जाता है। मतलब ये मैन्युफैक्चरिंग ही उस प्रकार की होती है जहां पर एक पर्टिकुलर टाइम बाद आपका प्रोडक्ट खराब हो ही जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सब ऐसी यहाँ पर जब मैन्युफैक्चरिंग होगी और इसके साथ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी होगी, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होगी किस तरीके से repair करना है, तो ऑब्वियस सी बात है जब खराब होगा उसको फटाक से repair करो और जो है यहाँ पर इसकी लाइफ स्पैन को बढ़ा दो। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने वाले हैं। Then उसके बाद अब इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि जो एनवायरनमेंट के ऊपर ये ई वेस्ट का प्रेशर है ना, ये कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। ध्यान सुनना जो कि मैंने अभी बताया, ई वेस्ट का प्रेशर कम होगा। कब कम होगा? जब आप उसको repair कर लोगे, वापस से उसकी लाइफ बढ़ा दोगे। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर आपको repair करना नहीं आ रहा है, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है नहीं, then उसके बाद अगर कोई ऐसी नौबत आ रही है, प्रोडक्ट फेंकना ही पड़ रहा है, तो उसकी वजह से एनवायरनमेंट वगैरह को भी काफ़ी हद तक खतरा पहुँच रहा है इस ई वेस्ट के थ्रू। Then उसके बाद यहाँ पर इसको अपोज करने के बहुत सारे रीजंस हैं। मतलब कि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो इस टाइम पर आज इसको फॉलो करने से मना कर रही हैं। वो कह रही हैं हम लोग यहाँ पर इनको इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे। जैसे कि एप्पल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन, टेस्ला, ये बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, जाइंट कंपनीज हैं। अब यहाँ पर क्योंकि ऑब्वियसली बात है, इनको कहना, इनका कहना यह है कि अगर हम लोग कुछ इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन अगर देते हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारे जो डिवाइसेस हैं उसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को एक्सप्लॉइट करेगा, ठीक है। जो हम अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी या अपनी इन्फॉर्मेशन है किस तरीके से जो डिज़ाइन करी गई है, ये सारी चीज़ें हम लोग नहीं दे सकते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर कंपनीज ये बोल रही हैं, तो यहाँ पर कंपनीज काफ़ी हद तक इस चीज़ को अपोज करती हुई नजर आएंगी। ओके, I hope आप इसको आप लोग समझ गए होंगे। Then उसके बाद आप लोगों को बताना है ये जो right to repair movement है ये काफ़ी कितना हद तक सही है, ठीक है। आप लोग कब कहाँ तक इसके एग्री करते हो, क्या ये बेटर है, सभी जगह पर इसको इंप्लीमेंट होना चाहिए, सभी कंपनीज पे इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए, ये कितना बेटर देखने को मिलेगा, अपने रीजंस जो है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर निकला। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। I hope आप लोगों को सभी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।